मुझे बनाना है आलू कीमा पर मेरे पास जो है वो रूखा गोच्ता तो मैंने का चलो इसको चॉपर में कीमा कर लेते हैं इसका तो इसको हम करते हैं अभी चॉप मैं अच्छे से वाश कर लिए और यह जो चॉपर हमें फर्स ताइम यूश करें तो यह टेस्ट भी हो तो अब हम इसको करते हैं ऐसे पंद टाइपली और लग पो लगाते हैं इसको फुझे लॉख चॉपर मोटा मोटा करूंगी साथ पास जाएगा इस ने कासी होगा वाओ जब्ची वह चॉपर हो गया हो तो मैं इसको बड़ा मोटा मोटा करूंगी बारीक ने करूंगी पिर भूट जादा वह जीट साथ हो जाएगा तो स्कूझे मैं इसको मिने मोटा मोटा क्या जिल्दी हो गया है मशीन का फिक पास्टा आप कि आ युज ऑ प्यास भी चॉप करने वह भी मैसी भी कब लगती है अपर मैं इसको पहले बॉच कर किया ही प्यास भी चॉप करते है हलो एप्रिवान असलाम अलीकुम कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और अपने गरों में खुश और अबाद होंगे यह आपर मैं बना रहे हूं आलू किमा और यह चॉप पर जोए हमें बताया था मैं नियू लेकर आही हूं तो मैंने इसको यूज बिलकुल भी नहीं किया था तो मैंने बोगत चॉप काया, थो यह वे बिहां बिता चॉप करने थे तो यहां पर मैंने लिया है एक बड़ा प्यास जो के मैं इसको कर लूँगी चॉप और दो मैंने लिया हैं टीमाटर उनको भी जल्दी से चॉप कर लेंगे बहुत जबरते से बहुत अच्छी है मुझे तो बहुत अच्छी लगी तो जी यहां पर मेरा एक्साइटमेंट लेवल इतना हाई था इतना हाई था कि हर चीज में चॉप करना स्टार्ट हो गई मैंने प्यास भी चॉप कर लिया हैं तो मेशीन का आपका यह फायदा होता है अच्छी में चॉप कर लिया है तो जी यहां पर हम आते हैं मज़दार सी रेसिपी की तरफ जो के मैं बना रही हूं आलो कीमा तो सबसे पहले मैंने कढाई के अंदर ले लिया है खुला बरतन होता है काफी सद आपका अच्छा खाना बन जाते हैं तो मैं जब भी खाना बन तो मैं मैं सबस्दे कैसे नहीं जाना जाते हैं मुझे बड़ एंड के कहुं दून जाले थी हूं रया काराई में छाना बनाना तो मैन प्यास के अनड खर दीना है अब को प्यास में प्याज बनी अ जो और आ इक ब्र12 ह PC अबरे उनड़ नहीं सब्ड़ हैं थोची दी आज युण पीम युप और है तो प्रई किमा क allegedly अगर में भी तो अगर जयों अगर मुआ तोंगा एक्स्ट्रा पानी इस तो एक्स्ट्रा पानी जे Abstirs तो हम इसको अच्छे से भून लेंगे मसाले के अंदर जो के हमने रेडी किया था तो जी कीमे को अच्छे से भूने के बाद मैं इसके अंदर एट कर दूंगी टिमाटर पेस्ट जो के मैंने दो टिमाटर मीडियम साइज के ले लिए था उनको चॉप कर लिया था तो इस टाइम पे हम टिमाटर प्यूरी आइट कर देंगे तो जी अब हम इसके इड़ कर देंगे स्पाइस जिसमें सबसे पहले वेंट बिल स्पून सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग उस कर सकते हो और इसके बाद मैं इसके इड़ करेंगी रैड चिली पाउडर दो चम एक चमच मैंने रैड चिली पाउडर एड कर दिय अगर आप एड़ करना चौँ तो वह लास्ट पर हलका सा डाल सकते हो बस यह स्पाइस जालेंगे उसके बाद मैं इसके इंदर एड़ करूंगी आलू क्योंकि आलू को भी गलाना है तो इसके अदर हलका हलका पानी है तो उसमें ही हमारे जो आलू है वह अच्छे से गल जा आलू है थाहां तो यह थाहाँ दो ही हमारे जाए तो वह लास्ट आलू ही हमारे दोकु अधिर आलू हे शाली है तो टोड़का है गलाल हजे कर लेतक्ताब सिंदी आलू है तो भी चीन निये हैं आलूर। प्रफार्व मैं थोड़ा पिका लिड़ लगाके और एपका और अब में एक बड़ा अलू ले लिया था तो इसके अब में अच्छे से गल जा है कोई कच्छा इस बिल्कुल भी ना रहे तो अब इसके अब अच्छे कुकि अलु की कौइंटिती जो है वो तो छोड़ी जumber拜ा तो वा टाला ही पड़ेगा तो मैंने इसके तोड़ा सा पानी बैड कर दिया ताकि आलु जो अच्छे से गल कीमा खूलके कीम360 कई सबने तो तो जताएं किसे अधीने तो फ्रेज हुआ है इसमें इसको डालेंगी और लॉप करीं को भी नहीं प्रेज करके रखते हैं कि क्यों वड़ें आपको कोई लाकर दिने वाला मिलने होता वड़ें के बच्चों भी शुपी हो रही है तो लहां कोचिं की ग्लास्ट में हम एड़ करेंगे परे मिर्चें और पसूरी मेती परे मिर्चें एड़ करेंगे अबना सिंदर एड़ करेंगी थोड़ी सी पसूरी मेती पुष्पू करेंगे और दनिया भी आड़ करेंगे पर अभी मैं परे यह एड़ करेंगे इसके बाद में पसूरी में दनिया एड़ करेंगे तक बिड़ा ने दो के लिए अच्छी आ चेह आपके अच्छी आक्छी अच्छी को अच्छी आ रहे और गोहतीं नज़ेक्छा तो आपके लोगे चालीजाएं बस अब लास्ट में हम इसकेंदर आट करेंगे धनिया जो के भी मेरे बच्चे का बेजा लेने के लिए धनिया नहीं था तो इसकेंदर सेफ हम लास्ट में आट करेंगे धनिया और अलु कीमा बहुत ही मज़िदार सा मारा तैयार हो चुका है तो जी आप हमारा बहुत ही मुज़दार सा जो कीमा है वो तो हो चुका था रेड़ी और मैंने बच्चे को जैसे कि आपको बताया धनिया लेने बेजा था पर धनिया मुझे नहीं मिला आइड नो क्यों पर इसको हमें लास्ट लुक देने से रह गए पर कीमा बहुत जादा म करते हैं तो हमने का चलो इस पे थोड़ा सा इसको नियू करते हैं तो हमने इसके पर मार्विल शीट डाल दी कावे तदा अच्छा लग रहा है यह थोड़ी सी बच्ची है देखो अब यह कहां लगती है तो जो जो इसके बाद मैंने लगा लिया था खाना और यहीं तक था मेरा आज का व्लॉग आई होप अगर आपको अच्छा लगाओ प्लीज लाइक शेर कोमड़ और सब्सक्राइब तो माइ यूट्यूब चैनल थेंक यू सो मच वर वाचिंग अला आफिस बाई बाई